मैं गौरव शुक्ला आज लेकर आया हूँ एक और वीडियो जो कि नारी शक्ति पुरस्कार 2019 जो 8 मार्च 2020 को दिया गया है, उसके बारे में बात करने के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों की अगर आपने अभी तक GK data चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और ऐसे ही हम लोग वीडियो लाते रहेंगे तो आप हमारे साथ बने रहिएगा, तो शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नारी शक्ति पुरस्कार क्या है, पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो नारी शक्ति पुरस्कार एक प्रकार का अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है जो कि नारी को दिया जाता है राष्ट्रपति द्वारा। इसमें तकरीबन एक लाख रुपए तक की धनराशि व पुरस्कार दिया जाता, पद प्रमाण पत्र दिया जाता है जो किसी भी क्षेत्र में दिया जाता है नारी के कार्यों के लिए। और यहाँ पे सबसे अहम बात ये है कि ये छः विषयों में दिया जाता है। वो छः विषय विस्तार से हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि किस किस महिला को दिया गया है अंतर्राष्ट्रीय नारी अंतर्राष्ट्रीय शक्ति पुरस्कार। तो सबसे पहले नंबर पे हैं मोहना जीतवाल, अवनी चतुर्वेदी और भावना कंठ। इन तीनों को 2018 में एयरफोर्स की पहली महिला फाइटर पायलट्स के रूप में तैनात हुई थी और इनको नारी शक्ति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। ये मिग 21 विमान की पहली उड़ान भरने वाली ये पायलट्स हैं और ये कहती हैं कि हम देश की सेवा के लिए काफ़ी मेहनत और तैयारी कर रहे हैं, हमें बहुत कुछ हासिल करना है। तो ये पहली महिला थी, 2019 में इन्हें नारी शक्ति पुरस्कार से नवाजा गया इन तीनों को। अगला देख लेते हैं, अगला नाम है नाम कौर, सॉरी मन कौर, कानपुर उत्तर प्रदेश की महिला है जो कि उम्र में काफ़ी उम्र हो गई है, इनकी 104 वर्ष उम्र की हैं और ये एथलीट्स हैं। 104 साल की एथलीट मान कौर को रनिंग में शानदार प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया गया है। वैश्विक स्तर पर होने वाली प्रतिभाओं में मान कौर ने लगभग 30 से ज़्यादा पदक जीते हैं। अगले अगले कंटेस्टेंट को देते हैं कि नाम आरिफा जन, श्रीनगर जम्मू एंड कश्मीर की रहने वाली हैं। इनको नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये जम्मू एंड कश्मीर से हो ख़त्म हो रहे कला यानी कि क्राफ्ट आर्ट को रिवाइव करने के लिए और तथा उन्हें जीवित रखने के लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। ये कहती हैं कि मेरे पिता और पति के समर्थन में रूढ़िवाद समाज में लड़ने कामयाब रही और यहाँ तक पहुँच सकी। अगली महिला को देखते हैं। अगली महिला है तासी और नुक्सी। ये दोनों बहनें सगी बहनें हैं जो देहरादून उत्तराखंड की रहने वाली हैं, जो उत्तराखंड में देहरादून की जुड़वा बहनें हैं और इन्होंने कई गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए हैं। दुनिया भर में सात सबसे ऊंची चोटियों जिसमें एवरेस्ट भी शामिल है, ये उनकी चढ़ाई की हैं। इसके लिए इन्हें नारी शक्ति पुरस्कार से नवाजा गया और साथ ही उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव की स्कीइंग भी पूरी की है। अगले नारी को देखते हैं।
अगली नारी जहाँ तक देखा जाए तो कार्तियानी और भागीरथी अम्मा दोनों को संयुक्त रूप से नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कार्तियानी की जी की बात की जाए तो उम्र लगभग छियानवे वर्ष है। ये अलाझुप्पा केरल की रहने वाली हैं। छियानवे वर्षीय कार्तियानी अम्मा ने साल 2018 में 100 में से अंठानवे अंक हासिल किए थे। कार्तियानी अम्मा और भागीरथी अम्मा को संयुक्त रूप से नारी शक्ति पुरस्कार दिया गया है। और बात की जाए अगर भागीरथी अम्मा की तो केरल की 105 साल की भागीरथी अम्मा ने इस उम्र में चौथी कक्षा के स्तर में भी अच्छे नंबरों के साथ उत्तीर्ण की। भागीरथी ने 9 वर्ष की उम्र में मां के देहांत के कारण अपनी पढ़ाई छोड़ दी थी। अब उनके गणित विषय में 75 में से 75 नंबर हासिल किए हैं। भागीरथी अम्मा को भी नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगली नारी को देखते हैं जिनको नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो अगली नारी का नाम है रश्मि ऊर्ध्वारेशी। महाराष्ट्र के पुणे की रहने वाली रश्मि ऊर्ध्वारेशी पिछले 60 सालों में आर एन डी प्रोफेशनल है। एमिशन मेजरमेंट में योगदान देकर रश्मि ने भारत की पहली एमिशन लेबोरेटरी स्थापित करने की अहम भूमिका निभाई। इन्हें भी राष्ट्रपति द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगली नारी को देखते हैं। अगली नारी है नीलजा बांगमो बागमो, लेह लद्दाख की रहने वाली हैं। पहला ऐसा लद्दाखी किचन चला रही हैं जो लद्दाख के खास लजीज और भूले बिसरे पकवानों को परोसा जा सकता है। नीलजा ने कई युवा महिलाओं को प्रशिक्षित भी किया है जो इनके किचन में काम कर रही हैं। इन्हें भी राष्ट्रपति द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगली नारी को देखते हैं। अगली नारी है कौशिकी चक्रवर्ती, जो कि कोलकाता पंजाब सॉरी कोलकाता पश्चिम बंगाल की रहने वाली हैं। पश्चिम बंगाल कोलकाता की रहने वाली कौशिकी चक्रवर्ती शास्त्रीय संगीत गाती हैं। सखी भुवन नाम से पहले महिला शास्त्रीय बैंड बनाया और कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भी परफॉर्म किया। इन्हें भी नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया राष्ट्रपति द्वारा। अगली नारी को देखते हैं। कलावती देवी कानपुर उत्तर प्रदेश की रहने वाली हैं। ये उम्र में काफ़ी बुजुर्ग हैं। इन्हें रानी मिस्त्री के नाम से भी जाना जाता है। कानपुर और उसके आसपास के इलाकों में कलावती देवी ने 4000 से ज़्यादा टाइल्स बनाए हैं। कानपुर के खुले में शौच मुक्त बनाने वाली कला देवी ने अहम भूमिका योगदान की है। अतः इन्हें राष्ट्रपति द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगली नारी को देखते हैं। अगली नारी का नाम है भूदेवी, जो कि उड़ीसा की रहने वाली हैं। इन्होंने बहुत ही अहम भूमिका निभाई है। आदिवासी इलाकों में महिलाओं को मदद करने व उन्हें अपना व्यवसाय विकसित करने में मदद करने के लिए नारी शक्ति पुरस्कार से इन्हें राष्ट्रपति द्वारा सम्मानित किया गया।
अगली नारी को देखते हैं। अगली नारी हैं चामी मुर्मू उर्फ लेडी टार्जन के नाम से जानी जाती हैं। ये झारखंड की रहने वाली हैं। लेडी टार्जन नाम से मशहूर झारखंड के राजनगर की रहने वाली चाम, चामी मुर्मू भी नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित हुई। जंगलों और प्राकृतिक संपदा के संरक्षित रखने के लिए किए गए प्रयासों के लिए चामी मुर्मू को यह सम्मान से नवाजा गया है। अगली नारी को देखते हैं, वीणा देवी उर्फ मशरूम वीमेन बिहार। अर्थात वीणा देवी को मशरूम वीमेन से भी ना, नाम से भी जाना जाता है, जो कि बिहार की रहने वाली हैं। बिहार की वीणा देवी मशरूम महिला के नाम से प्रसिद्ध इसलिए हैं क्योंकि इन्होंने मशरूम की खेती, जैविक खेती और जैविक खाद को बढ़ावा देने के लिए ये प्रयासरत थी और इन्हें इसीलिए ये सम्मानित किया गया है। राष्ट्रपति द्वारा इन्हें नारी शक्ति से सम्मानित किया गया। वीणा देवी पाँच साल तक धुआरी पंचायत के सरपंच भी रह चुकी हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये महत्वपूर्ण जानकारी मिल पाई होगी नारी शक्ति पुरस्कार से संबंधित। अगर आपने अभी तक GK data चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिन दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया जा चुका है। तो हमारे साथ बने रहिएगा, तब तक के लिए नमस्कार।